Hello soul family, hi, how are you? कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, दोस्तों, दिवाली आने वाली है। आई होप आप सब लोगों के घर में बहुत साफ़ सफाई हो चुकी होगी, बहुत सारे काम आप लोग कर चुके होंगे। थोड़ा टायर्ड एनर्जी भी होगी, लेकिन जोश तो फिर भी होता है क्योंकि त्यौहार का दिन है भाई, फेस्टिवल सीज़न है। शॉपिंग कैसी चल रही है आप लोगों की, बताइएगा ज़रूर। मेरी तरफ से आप सबको बहुत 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 शुभकामनाएं एडवांस में। दिवाली की दीपावली आ रही है, आपके लिए ढेरों ढेर खुशियाँ लेकर आ रही है, लॉट्स ऑफ अबंडेंस लेके आ रही है, एक नए साल की शुरुआत लेकर आ रही है और साथ ही लेकर आ रही है आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की असीम कृपा। तो आज हम आज की रीडिंग में यही देखने जा रहे हैं कि माँ लक्ष्मी आपको कौन सा आशीर्वाद दे रही हैं, आपके ऊपर कौन सी कृपा अपनी बरसाने वाली हैं। उससे पहले एक बात दोस्तों, दिवाली ऑफर रीडिंग्स चालू हैं, बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में रीडिंग्स हैं, आप ज़रूर से लीजिए। फुल रीडिंग आपको बहुत रीज़नेबल मिल रही है, वो आप ज़रूर से लीजिए। बहुत सारे लोगों ने इस मौके का फ़ायदा उठाया, आप भी उठाइए। तो मैं चाहूँगी कि आप लोग कांटेक्ट करें, इस मौके का फ़ायदा उठाएं, इस ऑफ़र का फ़ायदा उठाएं और अपने जीवन में गाइडेंस लेके, क्लैरिटी लेके आगे तरक्की करें। आप चाहें तो अपने मनी फाइनेंस सिचुएशंस पर भी रीडिंग कर सकते हैं, कैरियर पर रीडिंग कर सकते हैं, कैरियर बेस्ड रीडिंग होती है, कार्मिक बेस्ड रीडिंग होती है, साथ ही साथ ट्विन फ्लेम सोलमेट रीडिंग्स होती हैं, मैरिज रिलेटेड रीडिंग्स भी होती हैं। तो बहुत सारे रीडिंग्स होती हैं, मतलब आप जो जानना चाहें वही रीडिंग आपको मिल जाएगी। सो ज़रूर से तो आपको नंबर मिल जाएगा सामने ही टाइटल में, आप करिएगा मुझे व्हाट्सअप और उसके बाद आप रीडिंग बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ हीलिंग भी है और साथ ही साथ इलेवन इलेवन मेडिटेशन भी आपको मिल जाएगा, बहुत ही रीज़नेबल जो है एनर्जी एक्सचेंज पर। ठीक है, प्राइस बोलना थोड़ा अच्छा नहीं लगता ना, एनर्जी एक्सचेंज या डेफिनेटली। तो चलिए अभी हम देखने जा रहे हैं कि दिवाली पर माँ लक्ष्मी आपको क्या आशीर्वाद दे रही हैं, आपके ऊपर अपनी कौन सी कृपा बरसा रही हैं। उससे पहले एक बात दोस्तों, इस आज के वीडियो में जो भी एनर्जी होने वाली है ना, उस सारी की सारी एनर्जी को आप साथ के साथ क्लेम करते चलिएगा, सो that ये आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाए। ये सारी अबंडेंस, सारी ऊर्जा आपकी लाइफ में माँ लक्ष्मी की ऊर्जा, माँ लक्ष्मी का आगमन हो आपकी लाइफ में, सारे आपके प्रॉब्लम्स ख़त्म हो, आपके फाइनेंसेस बहुत अच्छे हो जाएं, आपके जितने प्रॉब्लम्स हैं, लोन्स हैं, वो सब फ्री हो जाएं और आप एक अच्छी और खुशहाल ज़िंदगी जी पाएँ एक राइट अप्रोच के साथ। तो इसी के साथ मैं रीडिंग को स्टार्ट करती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप प्लीज़ आज की एनर्जी को क्लेम ज़रूर करिएगा। तो पहली बात जो यहाँ पर रीडिंग में निकल के आ रही है वो है कि अगर आपके मन में अपने फाइनेंसेस को लेकर समझिए कहीं पर अटके हुए आपके पैसे हैं या आपके कोई लोन्स हैं, है ना, लंबे वक्त से जो आपके लोन्स अटके हुए हैं कहीं ना कहीं, या आपने किसी को दे रखा है या आप फ्री होना चाहते हैं, आपके ऊपर लोन है, कर्जा है, ठीक है, तो वहाँ पर आपके लिए येस का कार्ड है, आप सही हैं, ठीक है, और आपका काम हो जाएगा। आप चाहे वो आपका आपके ऊपर कर्ज हो या किसी ने आपसे ले दिया और वो पैसा आपका अटक गया है, तो वहाँ पर जहाँ पर भी आपकी लाइफ में डिस्प्यूट है, ठीक है, मनी रिलेटेड, अगर बिजनेस रिलेटेड कुछ भी डिस्प्यूट है, देखिए कई तरह की चीज़ें होती है। समटाइम्स बिजनेस में आपको लॉस लग जाते हैं, समटाइम्स आपके कुछ लोन्स होते हैं जो ऊपर चढ़ जाते हैं आपके और आपको बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाता है आपका। तो हर ऐसी जगह पर आपका निकलना तय है, आपका फ्री होना तय है। अगर आपका पैसा भी किसी ने ले लिया है और उसके बाद में आपको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, ठीक है ना, तो वहाँ पर आपका मनी रिटर्न आपको आ जाएगा। डेफिनेटली आपका मनी आपको रिटर्न आ जाएगा। आप कुछ जो है ना अपने मन में रेजिस्टेंस मत डालिएगा, कुछ भी अपने मन में डाउट मत लाइएगा, ठीक है, तो आपका और जल्दी काम बनेगा, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जी है ना वो छूटेगी, ठीक है। तो money is also a form of energy, और अगर वो आपकी कहीं पर रॉन्ग जगह पर अटकी पड़ी है तो वो आप तक वापस आएगा, ठीक है। अगर किसी भी गलत जगह पर आपकी मनी, आपकी एनर्जी फंसी हुई है तो वो भी आपको रिटर्न आएगी, ठीक है। और अगर आपके ऊपर किसी रूप में पैसा बर्डन की तरह जो लोन वगैरह है वो आपका फ्री हो जाएगा। Because देखिए आपकी एनर्जी को फ्री करना, इसको, इसकी डेप्थ को समझिए, ठीक है। यहाँ पर मैं सिर्फ पैसे के पर्सपेक्टिव से बात नहीं कर रही हूँ। देखिए जो भी जितने भी डिवाइन सोल्स हैं ना, उनकी एनर्जी फ्री हो रही है, ठीक है। मैंने अपनी लाइफ में भी, अपने खुद के एक्सपीरियंस में भी ये बात बहुत जगह पर नोट की है कि जब यूनिवर्स आपको फ्री कर रहे होते हैं ना, तो वो आपको हर प्रकार से फ्री करते हैं, ठीक है। फिर ऐसा नहीं कि आपका कुछ वहाँ पड़ा है और या किसी और का कुछ आपके पास पड़ा है, ठीक है। इवन मैंने देखा है कि एक ऐसी चीज़ भी जो कि मतलब उतना ज़्यादा आप सोचते भी नहीं हैं, वो भी पता नहीं कहाँ से आपको घूम कर आ जाती है। अब इसका एक मैं छोटा सा आपको इंसिडेंट बताती हूँ, थोड़ा फास्ट बता दूँगी, ठीक है ना, आपको बहुत फास्ट में बता दूँगी, ठीक है। तो आ, हुआ ये कि जब मेरा बेटा बीमार था तो मुझे अपने कार्मिक फैमिली के पास जाना पड़ा, ठीक है, उसके इलाज के लिए। वहाँ पर अच्छी फैसिलिटीज़ थी, अच्छा बड़ा सब कुछ था, तो वहाँ पर मुझे जाना पड़ा, कुछ टाइम रहना पड़ा, है ना, जब तक इसका इसको ठीक होना था तब तक मुझे वहाँ पर रहना था और मैं रही वहाँ पर और इसका पूरा प्रॉपर इलाज करवाया। अब उस ड्यूरेशन में हुआ ये कि वहाँ पर जो घर था ना उस पर ना चाबी पर छल्ला नहीं था, ठीक है? चाबी के ऊपर जैसे चाबी होती है तो वो सिंगल चाबी थी और उसके ऊपर छल्ला नहीं था, है ना? की रिंग, ठीक है? वो नहीं था। अभी हम लोग जब जब भी मैं, मुझे कहीं जाना होता था तो जब मैं लॉक करूँगी तो फिर उस चाबी को बहुत संभाल के रखना पड़ता है। तो एक दिन ऐसे ही रैंडम घूमते घूमते मार्केट में मैंने मार्केट में गई और मैंने वहाँ पर एक की रिंग देख लिया तो मुझे अच्छा लगा और वो कछुए का की रिंग था, ठीक है, कछुआ टॉर्टोइस का बना हुआ बहुत सुंदर की रिंग था वो। तो ऐसे ही मैंने कहा चलो ये चाबी सिंगल है तो इसमें लेकर डाल देते हैं, क्या दिक्कत है ना, तो थोड़ा सेफ्टी रहती है। और वो शुभ भी लगा मुझे, अच्छा लगा वो मुझे कछुआ, तो ऐसी चीज़ें हम लोगों को तो अट्रैक्ट करती हैं, तो मैंने वो ले लिया की रिंग। अभी आ, क्या हुआ, जब बेटा पूरी तरह से स्वस्थ हो गया तो मैं वापस आ गई, मैं वापस लौट आई। ऑब्वियसली वो की रिंग वहीं पर रह गया, ठीक है, आ, और वो मैंने ख़रीदा था, वो मेरी पसंद का था, वो मेरी ऊर्जा थी। कोई भी वापस आते टाइम चाबी में से की रिंग थोड़ी ना निकालने को बैठेगा, है ना। तो हम तो आ गए और वो वहीं पर था की रिंग। अभी वो मैं तो भूल भी गई थी, मुझे तो याद भी नहीं था ना मैंने इंटेंशनली वहाँ छोड़ा था, ना मेरा कुछ लेकर आने का था, ना मेरा कभी मांगने का था, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए, जो मैं आपको बात बोल रही हूँ ना कि यूनिवर्स जब एनर्जी को फ्री करते हैं तो सब प्रकार से करते हैं। अब कछुआ क्या होता है, आपकी अबंडेंस, आपकी प्रॉस्पेरिटी का साइन होता है, ठीक है। और मैंने हाँ, मैं इन चीज़ों में बिलीव करती हूँ। मैंने जब लिया था तो खुशी खुशी यही सोच के लिया था कि वाह कितना सुंदर है, है ना, कितना प्यारा है। तो वो वाली एनर्जी मेरे अंदर थी उसको परचेज़ करते टाइम, ठीक है। अभी मैं आ गई और उसके बाद में जब मैं रह रही हूँ तो after that one of my karmic वो मेरे सिटी में थे, ठीक है, uh, मेरे घर नहीं बोल रही हूँ, मेरी सिटी में थे वो, ठीक है। अब जिस सिटी में वो पहले मतलब वहाँ पर ऑलरेडी रह रहे थे, वहाँ से वो यहाँ आए हुए थे, ठीक है। अब मुझे नहीं पता उन लोग का क्या सेटअप हुआ, क्या कुछ हुआ, तो उनके स्टाफ का कोई बंदा वहाँ पर गया होगा उनके घर पर, है ना, वहाँ पे मतलब I don't know how it happened, मैं तो आपको सार बता रही हूँ, ठीक है। तो वो वहाँ पर गया होगा, तो वो जब पर्सन आया ना तो उसको उस एक दिन सडनली मेरा गेट बजता है, ठीक है, और वो मुझे आ, मैंने गेट खोला और बाइक पे एक बंदा था और वो मुझे कहता है, वो पर्सन का नाम लेके, उन लोग का कार्मिक लोग का नाम लेके बोलता है कि वो मुझे नहीं मिले और उनको ये चाबी देनी थी, तो ये चाबी मैं आपको दे जाता हूँ।
And you know what, वो चाबी के साथ वो छल्ला कितने, पता नहीं कितने सैकड़ों किलोमीटर का सफ़र करके वापस वो कछुआ मेरे <laughs> तक वापस आ गया। And I was like surprised. और आप ये, मैं भूल चुकी थी उस की रिंग को, और वो जब मेरे पास वापस आया ना तब मुझे याद आया कि अरे यार ये मेरा प्यारा सा की रिंग, ये कितना क्यूट था। भूल चुकी थी मैं ऑब्वियसली, मुझे याद नहीं था। लेकिन फिर जब मैंने वो जब की रिंग कहाँ से घूम फिर के मेरे पास आ गया ना किसी भी बहाने से, ठीक है, तो मुझे चाबी देनी थी सामने वालों को, मैंने <laughs> अपना की रिंग निकाला और उसमें दूसरा की रिंग डाला और then I मैंने वो आगे पास की चाबी, और मैंने बोला कि ये मेरा आ, मतलब मैंने टॉर्टोइज ये इतना पसंद से लिया था, तो ये कहीं से भी घूम फिर कर मेरा प्रॉस्पेरिटी का साइन, मेरा अबंडेंस का साइन, मेरी एनर्जी का साइन मेरे तक वापस घूम के आया है। अब ये हो सकता है सुनने में आप में से कुछ लोगों को शायद बहुत बचकाना लगेगा, लेकिन जो लोग एनर्जी में बिलीव करते हैं वो मानेंगे कि it happens, it happens, ये होता है। हुँ? तो देखिए मैं तो छोड़ आई थी, मैं तो भूल भी गई थी, मुझे तो पता भी नहीं था, लेकिन कैसे कैसे रास्ते बनते हैं कि आपकी चीज़ आप तक वापस लौट कर आती है, ठीक है। तो ये मतलब एक फ़नी सा थोड़ा इंसिडेंट था, लेकिन इससे यहाँ से I hope आप समझ पाए होंगे कि यहाँ ये चीज़ें कैसे वर्क करती हैं। और मैं तो हमेशा यूनिवर्स को, क्योंकि मैं सरेंडर रहती हूँ, चाहे मुझे कोई बचकाना समझ ले, चाहे कोई मुझ पर हंस ले, लेकिन मैं इन चीज़ों पे बिलीव करती हूँ और बहुत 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 ज़्यादा बिलीव करती हूँ। और मैं बहुत खुश भी हो जाती हूँ ऐसे छोटे छोटे इंसिडेंट से। मतलब मुझे कोई खुश करने के लिए मुझे कोई बहुत बड़े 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 चमत्कारों की ज़रूरत नहीं पड़ती। वो जब होते हैं तब तो मतलब अब तो मतलब आदत पड़ चुकी है, लेकिन छोटी छोटी चीज़ों में भी मैं अपनी खुशियाँ ढूंढ लेती हूँ। तो ये एक ऐसा इंसिडेंट था, इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि आपकी एनर्जी जहाँ कहीं पर भी है, स्टक है, अगर किसी और के पास, किसी रॉन्ग एनर्जी के पास आपकी एनर्जी स्टक है किसी भी रूप में, ऑब्वियसली मनी के रूप में होती है, चीज़ों के रूप में होती है, वो वहाँ से आपको आ जाएगी, ठीक है। Don't worry about that. हाँ, मैं ये ज़रूर चाहूँगी कि आप इस वक्त पर ना मन, तन और अपने जीवन में शुद्धता ज़रूर रखें, ठीक है। अपने सराउंडिंग को साफ़ रखें, अपने आप को साफ़ रखें। हालांकि मेरा घर अभी खुद का आधा ही साफ़ हो पाया है, ठीक है ना। तो जब भी मैं आपको बता रही हूँ तो उस टाइम मेरे को भी ये चीज़ याद आ गई, मुझे भी कि अरे बाप रे खुद का भी तो करो, ठीक है। तो आ, बिल्कुल अपनी सराउंडिंग को क्लीन रखिए, अपने आप को क्लीन रखिए इस टाइम पर, एंड ऑफ कोर्स अपने मन को तो पूरी तरह से क्लीन ही रखिए, एंड ऑलवेज ऑलवेज एक रिसीविंग मोड में रहिए इस इतने प्रीशियस टाइम में कि मैं जो कुछ यूनिवर्स मुझे देने वाले हैं उसको लेने के लिए मैं पूरी तरह से तैयार हूँ, ठीक है, पूरी तरह से ओपन हूँ।
नेक्स्ट है अबंडेंस आपकी नॉट ओनली आपकी फाइनेंसेस के मैटर में, आपके जॉब करियर बिजनेस के मैटर में, बल्कि आपकी स्पिरिचुअल अबंडेंस आपके थर्ड आई का फुली ओपन होना, ठीक है, अच्छे से ओपन होना क्लीन होना एनर्जी वहाँ पर जो स्टक पड़ी है, आपकी अगर थर्ड आई स्टक है, अगर आपकी थर्ड आई में ऊर्जा स्टक हो जाती है ना थर्ड आई क्या होता है कि कियोटिक जब हमारा विजन हो जाता है ना, उसको हम स्टकनेस मानते हैं, उसको हम थर्ड आई ब्लॉक होना कहते हैं, ठीक है। तो थर्ड आई आपकी ब्लॉक करी जाती है। अक्सर तो ये होता है लोगों के साथ कि आपका इंट्यूशन अधिकतर वक्त most of the time block किया जाता है दूसरों के द्वारा, ताकि आप अपने जीवन का जो राह है ना उसको ढंग से ना देख पाए, ना पहचान पाए और ना ही उसको परस्यू कर पाए, ठीक है। तो उसके वजह से कुछ शत्रु पावर्स ऐसी होती हैं अगर, तो वो उनको ब्लॉक करती हैं, है ना। यहाँ पर आपको जो बोला जाएगा वो ये बोला जाएगा कि आप अच्छे हैं, ठीक है, आप अच्छे हैं, आप अच्छे हैं, आप अच्छे हैं, आपके सामने ये चीज़ डाली जाएगी। एंड मतलब मैंने अपने जीवन में देखा है कि क्रिटिसिज्म जो मिलता है ना वो इतने ढके छुपे लहजे में मिलता है, आपके अंदर ही वो गिल्ट इंड्यूस किया जाता है, तो आप नहीं समझ पाएंगे। आप सोचेंगे सामने वाला इंसान तो इतना अच्छा है, मेरे मुंह पे मेरी इतनी तारीफ़ करता है, मुझे इतना अच्छा बोलता है, how come वो मेरे बारे में गलत सोच सकता है, या how come वो मेरा कुछ नुकसान चाह सकता है। बट हाँ जी, जो बहुत ज़्यादा शुगर कोटेड लोग होते हैं वो अक्सर आपकी इंट्यूशन को ब्लॉक कर देते हैं। ये एक सत्य है, क्योंकि वो आपके सामने भ्रम की स्थितियां डालते हैं। आप जो नहीं भी हैं वो आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। एक तो वो लोग और एक नार्सिसिस्ट लोग। नार्सिसिस्ट हर वक्त आपको बेफिजूल का क्रिटिसाइज़ करते हैं, आपको कंफ्यूज रखते हैं, आपकी अच्छी बातों पर भी आपको ब्लेम करते हैं, उससे भी आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हो। And of course black magic वगैरह के थ्रू तो ऐसी चीज़ें होती हैं कि बंदा कंफ्यूज रहे, बंदा बंदे का विज़न ठीक ना हो, उसको क्लैरिटी ना मिल सके अपनी चीज़ों में, कंफ्यूज सा रहे, बीमार सा रहे, उलझा उलझा सा रहे, ताकि वो कभी अपने जीवन में आगे तरक्की ना कर पाए। वो तरक्की के रास्ते आपके लिए खुलना, जहाँ पर भी लोगों ने आपके साथ कुछ गलत करने की चेष्टा की थी, ठीक है। इस प्रकार के हर एक इंसान को अब अपना कर्मा फेस करना पड़ेगा। जो कोई भी आपके इंट्यूशन को ब्लॉक करने जा रहा था, इनके थर्ड आई, इनका इंट्यूशन पूरी तरह से ब्लॉक होना, इनका विज़न पूरी तरह से ब्लॉक होना, कतई क्लैरिटी ना होना, है ना, बिल्कुल भी क्लैरिटी ना होना। और यहाँ पर जो मैं देख रही हूँ वो ये देख रही हूँ कि आपके इष्ट देव ना बहुत ऐसे लोगों के ऊपर बहुत अपने क्रोध में है, because ये जो टेन टेन पोर्टल और इलेवन इलेवन पोर्टल के बीच का जो भी टाइम रहा है ना, ये बहुत ट्रिगरिंग रहा है, ठीक है, बहुत ट्रिगरिंग रहा है ये। और Most of the divine souls ने सफ़र किया है अभी के टाइम पर, तो कुछ ना कुछ तो बड़ा झटका मिला ही है, है ना। ऑफ कोर्स कार्मिक एनर्जीज का अटैक हुए हैं, ठीक है, और कहीं ना कहीं आपके खुद के भी इश्यूज और ब्लॉक्स जो है ना वो सरफेस होकर आपको तंग कर रहे हैं, ये भी हो रहा है, ठीक है। लोगों का इनर वर्क डिस्टर्ब होना, उनको क्लैरिटी नहीं होना, उनको चीज़ों में कंफ्यूजन क्रिएट होना, एक से ज़्यादा चॉइसेस सामने होना जिसमें से चूज़ करने में परेशानी होना, तो ऐसी कुछ चीज़ें, ठीक है। तो ये जो इलेवन इलेवन पोर्टल आ रहा है ये पूरी तरह से इन चीज़ों को अपने साथ क्लियर कर देगा, ठीक है ना। दिवाली के बाद इलेवन इलेवन पोर्टल आपकी बहुत सारी चीज़ों को क्लियर कर देगा। आपके जीवन में मतलब एक ऐसा उजाला आएगा कि जितना अंधकार है ना, जितना अज्ञान आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट करने की कोशिश की गई है, वो उन्हीं लोगों की लाइफ में मैनिफेस्ट होएगा, बैकफायर होकर वापस वहीं जाकर टकराएगा। बॉल जैसे बाउंस होकर वापस आती है ना, किसी की तरफ आप डालेंगे तो वापस से बॉल बाउंस होकर वापस आती है ना, वो वाली बात है, बूमरैंग। आप खुश रहिए, आप अपनी एनर्जी को क्लीन रखिए, आप अपने मन और तन को क्लीन रखिए, ठीक है, सराउंडिंग को क्लीन रखिए, खुश रहिए, इंजॉय करिए। बेफिजूल खर्ची, सॉरी बेफिजूल की चीज़ों लेने का या फिजूल खर्ची की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन ओपन हार्टेडली अगर समझिए कि जो चीज़ें लेनी ही है त्यौहार के हिसाब से या शुभता के हिसाब से जो चीज़ें लेनी है तो फिर उनको लीजिए और खुशी खुशी लीजिए, और है ना, उससे आपको lots and lots of abundance और अट्रैक्ट होएगी आपकी लाइफ में, ठीक है। तो वहाँ पर आप बिल्कुल ऐसा मत सोचिए कि आपके जो है खर्चे बढ़ रहे हैं इस टाइम पर, तो ऑफ कोर्स बढ़ेंगे ना खर्चे, त्यौहार का टाइम है, ठीक है। इसको ऐसे लीजिए, बहुत नेचुरल सी चीज़ है, कमाने के लिए आपके पास साल भर है। यहाँ पर अभी आपने पूरा ओपन हार्टेडली इस त्यौहार को सेलिब्रेट करिए, और जब सेलिब्रेट कर रहे हैं उस टाइम पर किसी भी प्रकार का कोई थिंकिंग, नेगेटिविटी, किसी भी चीज़ के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए आपकी, है ना। आपके मनी सिचुएशंस तो यहाँ पर यही दो चीज़ें मेनली निकल कर आई हैं, ठीक है। मनी सिचुएशंस तो देखिए आपके रिजॉल्व हो ही रहे हैं, और जिन लोगों को जॉब करियर का प्रॉब्लम था उनको भी मैनिफेस्ट हो जाएगा, न्यू जॉब न्यू कैरियर। या फिर कुछ लोग जो जॉब स्विच करने के बारे में सोच रहे थे, अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिल जाएगी, इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली। अगर आप कोई करेजियस स्टेप लेने का सोच रहे हैं ले लीजिए, है ना। बाकी जो भी आपकी सिचुएशन है उस पर पूरी तरह से सोच समझ के एनालाइज करके लीजिएगा जो भी डिसीज़न। ये सिर्फ एनर्जी चेक होते हैं और ये कलेक्टिव के लिए होते हैं, इन पर बेस्ड डिसीजन मत लीजिएगा, है ना। जब जॉब करियर मनी का मामला होता है तो इन पर बेस्ड होकर डिसीजन मत लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत कलेक्टिव बहुत सारे लोगों के लिए होती है ये एनर्जी। सो आप चाहें तो उन चीज़ों के लिए आप पर्सनल रीडिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपके सॉल्व होते हुए अगेन आपको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं एडवांस में। हालांकि दिवाली तक तो कई वीडियोस आ चुके होंगे, बट फिर भी ठीक है, वो मुझे मन कर रहा है तो मैं बोल रही हूँ बार बार, ठीक है ना। आपको मुझे अंदर से बड़ा मतलब खुशी, दिवाली की वाइब्स चालू हो गई हैं, तो क्यों नहीं बोल दिया जाए, हर बार विश किया जाए। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। इसी प्रकार से अपना ध्यान रखिए, अपने आप को एकदम स्वस्थ रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, ठीक है। और अपनी लाइफ को एंजॉय करिए, इस त्यौहार को एंजॉय करिए और सबके जीवन में खुशहाली लेकर आइए। और अगर आप इतने सक्षम हैं कि आप किसी और को भी त्यौहार मनाने में मदद कर सकते हैं, खुशहाली दे सकते हैं, आप डेफिनेटली औरों के लिए भी करिए, ठीक है। आपके आसपास जो भी ऐसे लोग आपको दिखाई देते हैं उनका त्यौहार भी खुशनुमा बनाइए। इन्हीं सब ब्लेसिंग्स के साथ एनर्जी को प्लीज़ क्लेम ज़रूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक तो आप कर ही देते हो, वो तो मुझे कोई आपसे शिकायत ही नहीं है। Thank you so much मेरी सोल फैमिली, बाय बाय।